नेक्स्ट एग्जांपल की यदि हम बात करें तो नेक्स्ट एग्जांपल हमें बोला जा रहा है कि the following reactions attain equilibrium at high temperature. ये जो आपको एक्सप्रेशन दे रखा है रिएक्शन, ये आपको हाई टेम्परेचर पर अटेन हो रहा है equilibrium पर। यहाँ पूछा जा रहा है कि yield of NO is affected by, जो आपको एनओ का यील्ड मिलना है, मतलब मिलेगा एनओ, वो किस किस चीज़ों से अफेक्ट हो सकता है। तो सबसे पहले यदि अपन बात करें कि भाई आपका बच्चों का आप बता सकते हैं, इस क्वेश्चन को आगे बढ़ने से पहले समझा सकते हैं ली चैटली प्रिंसिपल जो आपका होता है, कि ली चैटली प्रिंसिपल हमसे क्या कहता है कि जब भी कोई सिस्टम equilibrium पर है और यदि हम उसके किसी फैक्टर यानी कंसंट्रेशन में, प्रेशर में, वॉल्यूम में और टेम्परेचर में भी कोई चेंज करते हैं तो equilibrium अपने आप को कुछ इस तरीके से एडजस्ट करेगा कि वो उस इफेक्ट को नेग्लेक्ट कर दे, नलीफाई कर दे। तो जैसे हम यहाँ पे बात करें कि जैसे फर्स्ट ऑप्शन के लिए हम बात करते हैं कि जैसे ही आप यहाँ पे बोला जा रहा है क्या एनओ का जो यील्ड है क्या वो अफेक्ट हो सकता है इंक्रीजिंग द नाइट्रोजन कंसंट्रेशन। तो नाइट्रोजन कंसंट्रेशन को बढ़ाने पर आप जैसे ही नाइट्रोजन की कंसंट्रेशन बढ़ाओगे equilibrium कहाँ शिफ्ट होना चाहेगा, जहाँ पर इस इफेक्ट को वो नेग्लेक्ट कर पाए। और इस इफेक्ट को नेग्लेक्ट करने के लिए कहाँ जाएगा, जहाँ पर इसका इफेक्ट नेग्लेक्ट करने के लिए कहाँ जाएगा, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, राइट डायरेक्शन में जाएगा। ठीक, तो क्या जैसे ही आगे जाएगा क्या एनओ का बनना फॉर्मेशन बढ़ेगा, ऑब्वियस वाली बात है। तो यील्ड ऑफ एनओ क्या होगा, अफेक्ट होगा। तो ए ऑप्शन तो करेक्ट है, ए ऑप्शन तो करेक्ट है कि भाई ए तो करेगा अफेक्ट। यदि हम बी की बात करें कि यदि आपको बोला जा रहा है कि डिक्रीजिंग द हाइड्रोजन कंसंट्रेशन, कि हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन को यदि डिक्रीज किया जाएगा, जैसे आप हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन डिक्रीज करोगे तो equilibrium कहाँ एडजस्ट करेगा इस इफेक्ट को नेग्लेक्ट करने के लिए, अगेन फॉरवर्ड डायरेक्शन में आना पड़ेगा ताकि ये कंसंट्रेशन डिक्रीज हो रही है तो इससे आपके equilibrium कांस्टेंट पे कोई फर्क ना पड़े, तो अगेन आपकी रिएक्शन कहाँ जाएगी, फॉरवर्ड जाएगी। तो अगेन आपका जो एनओ होगा वो अफेक्ट होगा। इसका मतलब है ऑप्शन नंबर बी भी क्या है आपका, करेक्ट होगा, क्योंकि ये भी कहीं ना कहीं एनओ के कंसंट्रेशन पे, यील्ड पे फर्क डालेगा, अफेक्ट करेगा। लास्ट जो हमें दे रखा है इसकी ऑप्शन के लिए हम बात करें कि compressing the reaction mixture. Compressing से मतलब क्या है, कंप्रेसिंग से मतलब है प्रेशर इंक्रीज करना, कि जैसे ही आप प्रेशर इंक्रीज करोगे आपका equilibrium कहाँ शिफ्ट होगा, equilibrium शिफ्ट होगा from higher mole side to lower mole side. ये वैसे लास्ट डीपीपी में आपको समझाया था, फिर भी आपको बता सकते हैं कि higher mole to lower mole आप बच्चों को कैसे बता सकते हैं कि हायर मोल से लोअर मोल ही क्यों जा रहा है, equilibrium शिफ्ट क्यों हो रहा है हायर मोल से लोअर मोल साइड, उसके पीछे रीजन क्या है। तो भाई जैसे ही आप प्रेशर बढ़ाएँगे, मान लीजिए एक कंटेनर है, तो उस कंटेनर में कुछ गैसेस आपके रखी हुई हैं, और जैसे ही आपने प्रेशर बढ़ाओगे, प्रेशर बढ़ाने पर क्या होगा, वॉल्यूम कम होगा।
पार्टिकल्स पास पास आ जाएँगे। पार्टिकल्स पास पास आने का मतलब कि अब पर यूनिट वॉल्यूम में नंबर ऑफ़ मोल्स या नंबर ऑफ़ पार्टिकल जो है मॉलिक्यूल्स हैं, वो क्या हो जाएँगे? ज़्यादा हो जाएँगे। अब ज़्यादा हो जाएँगे क्योंकि पास पास आ चुके हैं, प्रेशर बढ़ाया, वॉल्यूम क्या हुआ? कम हुआ। प्रेशर बढ़ाने पर वॉल्यूम कम होने का मतलब पार्टिकल पास पास आ गए। पार्टिकल पास पास आए, मॉलिक्यूल्स पास पास आ गए, यानी पर यूनिट वॉल्यूम में number of molecules, number of moles अब क्या हो गए? ज़्यादा। अब इस इफ़ेक्ट को नेग्लेक्ट करने के लिए equilibrium कहाँ जाएगा? जहाँ नंबर ऑफ़ मोल्स क्या होंगे? कम होंगे। इसलिए प्रेशर इंक्रीज करने पर equilibrium कहाँ शिफ्ट होता है? From higher mole side to lower mole side. तो यहाँ भी हम देखें तो हायर मोल साइड कौन सी हो जाएगी? ये हो गई टू प्लस टू फोर, यहाँ कितने? थ्री है। तो अगेन आपका higher mole to lower mole side जाओगे, यानी आपका रिएक्शन कहाँ जाएगी? बैकवर्ड जाएगी। और रिएक्शन के बैकवर्ड जाने पर भी एनओ पे क्या होगा? अफेक्ट पड़ेगा। एनओ का यील्ड क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। तो यानी A option, B option, C option तीनों ही कहीं ना कहीं आपके एनओ के यील्ड को अफेक्ट कर रहे हैं। ठीक है, कंसंट्रेशन बढ़ाई जाएगी जब पहली बार नाइट्रोजन की तो भी रिएक्शन फॉरवर्ड जा रही है, जब हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन को डिक्रीज किया गया तो भी रिएक्शन फॉरवर्ड गई। दोनों ही कंडीशन में एनओ का जो परसेंटेज होगा, फॉर्मेशन का परसेंटेज क्या होगा? बढ़ेगा। लेकिन कंप्रेसिंग द रिएक्शन मिक्सचर करने पर यानी प्रेशर बढ़ाने पर आपकी जो equilibrium है वो बैकवर्ड शिफ्ट हो रहा है, तो एनओ का जो यील्ड होगा वो कम होगा। लेकिन कहीं ना कहीं तीनों ही अफेक्ट कर रहे हैं यील्ड ऑफ एनओ को। तो ये आप इस तरीके से बच्चों को समझा सकते हो।